नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the nagari media. जैसा कि आप सभी को बता दें कि paytm में चल रहे संकट के चलते आखिरकार कंपनी के CEO विजय शेखर शर्मा ने सोमवार को paytm payment bank से इस्तीफा दे दिया। वे पेमेंट बैंक के नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन और बोर्ड मेंबर थे। ये फैसला बैंक के बोर्ड में चेंजेस लाने के लिए किया गया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने paytm bank पर रेगुलेटरी नियमों के उल्लंघन के चलते डिपॉजिट पर रोक लगा दी थी। आरबीआई ने दिक्कतों में फंसे paytm payment bank के कस्टमर्स को असुविधा से बचाने के लिए एनपीसीआई को भी निर्देशन दिए कि ताकि अन्य बैंकों से वे अकाउंट को ट्रांसफर कर सके। paytm ने सोमवार को एक्सचेंज फिलिंग में बताया कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने पूर्व chairman Srinivas Sirdey, Bank of Baroda के पूर्व एग्जीक्यूटिव अशोक कुमार गर्ग और दो रिटायर्ड आई ए एस को paytm payment bank के बोर्ड में शामिल किया जाएगा। बैंक के सीईओ सुरेंद्र चावला ने कहा कि बोर्ड को नए मेंबर्स अपने अनुभव का इस्तेमाल कंपनी को नई दिशा देने के लिए भी करेंगे। पेमेंट्स बैंक के गवर्नेंस और ऑपरेशन के पूर्व तहत बदलाव किए जाएंगे। विजय शेखर शर्मा की पेमेंट बैंक में पचास फीसदी हिस्सेदारी थी, बाकी हिस्सेदारी पेमेंट के parent company one ninety seven communication के पास है। बोर्ड के पुनर्गठन को लॉजिकल निर्णय बताया जा रहा है। अगर पेमेंट खुद को बैंक से अलग कर लेता है तो उसका ये दावा मजबूत भी हो सकता है। पेमेंट बैंक एक स्वतंत्र कंपनी है। पेमेंट बैंक जल्द ही नए चेयरमैन की नियुक्ति की प्रक्रिया भी शुरू करने जा रहा है। आरबीआई के अनुसार पंद्रह मार्च के बाद पेमेंट बैंक किसी भी तरह के डिपॉजिट, टॉपअप और क्रेडिट ट्रांजैक्शन नहीं कर सकता। ये कार्रवाई रेगुलेटरी नियमों के उल्लंघन के चलते की गई थी। साथ ही अपनी पेरेंट कंपनी से एसोसिएशन के नए नियमों का भी उल्लंघन हुआ है। आरबीआई के निर्देशन के बाद paytm के शेयर्स में भी गिरावट आई। स्टॉक एक्सचेंज को उनकी लिमिट तक घटानी पड़ी। हालांकि एक्सिस बैंक के साथ पार्टनरशिप और आरबीआई से मिली राहत के चलते paytm स्टॉक्स को अपने निचले स्तर से लगभग पैंतीस फीसदी उछाल भी देखा गया है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the nagari media के साथ। धन्यवाद।